नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका the news launcher के इस यूट्यूब मंच पर। आज 9 जुलाई है और 9 जुलाई को यानी आज पटना में एक बड़ा राजनीतिक घटनाक्रम देखने को मिलने वाला है। परसों ही मैंने ट्वीट कर आपको बताया, ट्विटर के माध्यम से बताया था कि Manish Verma Janata Dal United ज्वाइन करने वाले हैं। आई आईएएस अधिकारी रहे, 2000 बैच के उड़ीसा कैडर के आईएएस अधिकारी रहे और अच्छे आईएएस अधिकारी उड़ीसा में माने गए। 12 साल की सेवा उन्होंने दी उड़ीसा में। उसके बाद इंटर स्टेट डेपुटेशन पर 5 साल के लिए bihar आए और जब वो bihar आए, उड़ीसा कैडर में रहते हुए bihar आए, उसके बाद पूर्णिया और पटना में वो डीएम भी बनाए गए बारी बारी से। उसके बाद कुछ और जिम्मेदारियां मुख्यमंत्री ने उन्हें दी। 5 साल के इंटर स्टेट डेपुटेशन के पूरा होने के बाद एक साल का एक्सटेंशन उन्हें bihar में और मिला कि एक साल वो bihar में स्टे कर सकते हैं। वो एक साल bihar रुके रहे, लेकिन यूपीएससी का जो नियम है, डीओपीटी का जो नियम है, उस नियम के दायरे में आप एक कैडर में होते हुए या तो कैडर चेंज कराकर दूसरे कैडर में जा सकते हैं, और कैडर चेंज कराने की प्रक्रिया सबको पता है कि कोई थ्रेट परसेप्शन हो, यानी कोई खतरा हो, या शादी विवाह की वजह से कोई दिक्कतें हो जिस कारण, या स्वास्थ्य संबंधी कोई समस्या हो, वो सारी चीजें थी नहीं, वो क्राइटेरिया फिट होता नहीं था। उसके बाद 2018 में nitish kumar के द्वारा इन्हें bihar राज्य आपदा प्रबंधन में नियुक्त कर दिया गया। उसके बाद मुख्यमंत्री का अतिरिक्त परामर्शी भी बना दिया गया। और ये सब होने के पहले, यानी उड़ीसा जाने से बचने का जब कोई रास्ता नहीं था, Manish Verma ने नौकरी छोड़ना कबूल किया, वीआरएस ले लिया, स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति ले लिया आईएएस से। सोचिए, आईएएस बनना सपना होता है लोगों का, पूरा दम लगाते हैं लोग, लेकिन Manish Verma ने इस्तीफा दे दिया। 18 साल की सर्विस के बाद इस्तीफा दे दिया। और जब Manish Verma ने इस्तीफा दिया, उसके बाद वो bihar में ही जमे, मुख्यमंत्री के विश्वास पात्र हो गए और मुख्यमंत्री के कई सारे कामों में हाथ बटाने लगे, एडिशनल एडवाइजर भी बना दिए गए। जनता दल यूनाइटेड के अंदर उनकी धमक भी महसूस की जाने लगी। ये सब कुछ हुआ, लेकिन nitish kumar पर उनका विश्वास कम होने की बजाय बढ़ता चला गया। आमतौर पर देखा गया कि nitish kumar ने जिस किसी ब्यूरोक्रेट को पार्टी में लाया या पूर्व ब्यूरोक्रेट को पार्टी में लाया, लंबे समय तक उनका रिश्ता चल नहीं पाया। आरसीपी सिंह के साथ कुछ दिन तक चला, वो राष्ट्रीय अध्यक्ष पद तक पहुंचे, लेकिन वो रिश्ता जब टूटा तो बहुत ही बिटर नोट पर, बहुत ही तनावपूर्ण तरीके से वो रिश्ता टूटा, क्योंकि nitish kumar के भरोसे पर आरसीपी सिंह खरे नहीं उतरे थे। Manish Verma भी nitish kumar के गृह जिले के हैं, आरसीपी सिंह भी उनके गृह जिले के थे, यूपी कैडर के थे। और ध्यान रखिए, Manish Verma ने बिना सांसद या विधायक का या मंत्री का पद लिए आईएएस से वीआरएस ले लिया था। आरसीपी सिंह ने ऐसा नहीं किया था। आरसीपी सिंह तब जाकर यूपी में लखनऊ जाकर उन्होंने इस्तीफा दिया था जब रा, राज्यसभा का टिकट nitish kumar ने उन्हें कंफर्म कर दिया था। यानी राज्यसभा की सदस्यता के लिए उनकी उम्मीदवारी का ऐलान हो गया, उसके पहले उन्होंने नहीं दिया, लेकिन Manish Verma ने बड़ा दिल दिखाया था। ठीक इसी तरह आरसीपी सिंह की तरह ही पवन वर्मा लाए गए, इंडियन फॉरेन सर्विस के, भारतीय विदेश सेवा के अधिकारी, कई देशों में राजदूत रहे, कई किताबें भी उन्होंने लिखी है। पवन वर्मा भी nitish kumar के भरोसे पर उस तरह से खरे नहीं उतर पाए जिस तरह से, जिस तरह के व्यक्ति की उन्हें बहुत शिद्दत से तलाश थी। आरसीपी सिंह निपट गए, पवन वर्मा निपट गए। ब्यूरोक्रेट नहीं होते हुए एक, एक प्रोफेशनल व्यक्ति को भी nitish kumar लेकर आए, नाम prashantkishor। prashantkishor भी निपट गए, वो भी जनता दल यूनाइटेड के इकोसिस्टम में नहीं टिक पाए, राष्ट्रीय उपाध्यक्ष तक का पद उन्हें दिया लेकिन नहीं टिक पाए। और अब Manish Verma लाए गए हैं। मीडिया की खबरों पर यदि आप अलग-अलग चैनलों पर जो चल रहा है या अलग-अलग पोर्टल्स पर, कई लोग कह रहे हैं कि Manish Verma bihar के भावी मुख्यमंत्री हैं, कई लोग कह रहे हैं कि Manish Verma जनता दल यूनाइटेड में कोई बहुत बड़ी भूमिका में जाएंगे, कई लोग ये भी बता रहे हैं कि Manish Verma प्रदेश अध्यक्ष बनाए जाएंगे jdu के, यानी प्रदेश अध्यक्ष उमेश सिंह कुशवाहा की छुट्टी होगी। अब मुझे नहीं पता कि Manish Verma को nitish kumar कौन सी जिम्मेदारी देने वाले हैं, लेकिन इतना जरूर पता है कि bihar विधानसभा चुनाव बहुत ज्यादा दूर नहीं है, कभी भी चुनाव हो सकते हैं, समय पर भी होगा तब भी 16 महीने बाद चुनाव है। तो उस परिस्थिति में जनता दल यूनाइटेड के अंदर Manish Verma की भूमिका बहुत बड़ी होगी, इससे इनकार नहीं कर सकते। वो nitish kumar के अमित शाह की भूमिका निभा सकते हैं, जैसे नरेंद्र मोदी के लिए अमित शाह एक बेहद विश्वस्त व्यक्ति है, सी आर पाटिल एक बेहद विश्वस्त उनके सिपा सालार है, उस तरह की एक भूमिका Manish Verma की हो सकती है। लेकिन Manish Verma को जो अलग-अलग अखबारों में और पोर्टल्स में जो खबर है कि प्रदेश अध्यक्ष बनाए जा सकते हैं, सीएम फेस बनाए जा सकते हैं या चुनाव के बाद सीएम बनाए जा सकते हैं, वो सब कुछ फिलहाल दिखाई नहीं देता, मुझे व्यक्तिगत तौर पर लगता नहीं है। प्रदेश अध्यक्ष बनाने वाली थ्योरी को मैं इसलिए नकारता हूं क्योंकि nitish kumar और Manish Verma एक ही बिरादरी से आते हैं, कुर्मी समाज से आते हैं, और जो सामाजिक समीकरण कोई भी राजनीतिक दल साधता है आज के दौर में, उसमें अलग-अलग सामाजिक समूह को प्रतिनिधित्व देकर एक सामाजिक गुलदस्ता बनाने की कवायद होती है।
प्रदेश अध्यक्ष का पद जदयू जैसी पार्टी में एक सांकेतिक पद ही होता है। वशिष्ठ नारायण सिंह को छोड़कर उनके बाद कोई अथॉरिटेटिव, कोई ताकतवर प्रदेश अध्यक्ष बिहार जदयू को मिला नहीं। और उनकी ताकत भी इसलिए थी क्योंकि वो nitish kumar के भरोसेमंद होने के साथ साथ nitish kumar के पटना यूनिवर्सिटी में वो सीनियर भी रहे थे, तो दोनों ही चीजें थी कि अगर किसी का काम, किसी को nitish kumar से मिलना है, नहीं मिल पाया तो वशिष्ठ नारायण सिंह से मिल लेता था, तो उसको उनकी ये हैसियत थी कि कार्यकर्ता या आम आदमी को भी लगता था कि मेरा काम हो जाएगा। उमेश सिंह कुशवाहा का वो राजनीतिक कद नहीं था, स्वाभाविक है। लेकिन Manish Verma को प्रदेश अध्यक्ष बनाया जाएगा, इस बात को मैं सिरे से नकारता हूं। दूसरी बात, Manish Verma की अहमियत जेडीयू में क्या है? तो पहली चीज यह है कि bihar की ब्यूरोक्रेसी पर लगाम कसने के लिए एक या, यानी कि bihar की नौकरशाही के नट बोल्ट को टाइट करने के लिए एक ब्यूरोक्रेटिक समझ रखने वाला, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का बिहेवियरल अप्रोच यानी व्यवहारिक समझ लोक प्रशासन और सामान्य प्रशासन के रखने वाले व्यक्ति, ताकि nitish kumar पार्टी पर भी ध्यान दे सके, प्रशासन पर भी ध्यान रख सके। इसके लिए एक नॉन पॉलिटिकल व्यक्ति एक पॉलिटिकल पार्टी के अंदर उन्हें जरूरत थी, वो पूरा करेंगे उस काम को। स्वाभाविक है कि आरसीपी सिंह पहले इस काम को किया करते थे। एक एक डीएमएसपी तब आरसीपी सिंह के फरमान को nitish kumar का ही फरमान मानते थे, तो उनकी यह भूमिका जनता दल यूनाइटेड में होगी। उससे आगे हो सकता है कि Manish Verma विधानसभा चुनाव भी लड़े या विधान परिषद भी जाए, ये भी हो सकता है। उससे आगे की बात कहें तो nitish kumar के मंत्रिमंडल के सदस्य भी बनाए जा सकते हैं। कैबिनेट मंत्री का दर्जा उन्हें अभी भी हासिल है, अतिरिक्त परामर्शी के तौर पर, एडिशनल एडवाइजर के तौर पर उन्हें वो दर्जा हासिल है। और जो त्याग उन्होंने किया इस्तीफा देने के, वीआरएस लेने के छह साल के बाद पार्टी में उनकी औपचारिक एंट्री हो रही है। आरसीपी सिंह की तरह से नहीं कि रिजाइन किया और तुरंत राज्यसभा का टिकट पहले से पड़ा हुआ है। तो ये सारी बातें मायने रखती है कि bihar की सियासत में प्रतिबद्धता, लॉयल्टी, नेता के प्रति प्रतिबद्धता, पार्टी के प्रति प्रतिबद्धता कितनी मायने रखती है। तो Manish Verma का एक सियासी पहलू ये है। दूसरा, Manish Verma के सियासी पहलुओं के बारे में मैंने पता करने की कोशिश की कि आखिर एक बेहद कुशल प्रशासक, साफ सुथरी छवि के आईएएस अधिकारी, किसी भी प्रकार का उन पर कम से कम आरोप अब तक तो नहीं लगा है। जब तक आरोप ना लगे व्यक्ति को साफ सुथरा ही मानना चाहिए। तो एक कुशल प्रशासक, साफ सुथरी छवि के अधिकारी रहे। Manish Verma जब सियासत में आ रहे हैं तो जनता दल यूनाइटेड के इकोसिस्टम में वो किस धारा के व्यक्ति हैं वो जानना जरूरी हो जाता है।
तो Manish Verma को जेडीयू के इकोसिस्टम में एक अलग धारा का व्यक्ति माना जा सकता है। इसलिए माना जा सकता है क्योंकि जनता दल यूनाइटेड में आप सभी जानते हैं कि दो तरह की धाराएं हैं, और दो तरह की धाराएं कैसी है। एक धारा चूंकि bihar की राजनीति में जेडीयू के साथ एक बड़ी राजनीतिक परिस्थितियों की वजह से एक अजीब तरह की स्थिति कहें या व्यवस्था कहें, राजनीतिक व्यवस्था, वो व्यवस्था है या राजनीतिक परिस्थिति के से उत्पन्न हालात से हालात से उत्पन्न परिस्थिति है जिसमें जनता दल यूनाइटेड अकेले चुनाव नहीं लड़ सकती। Bihar में जनता दल यूनाइटेड को भारतीय जनता पार्टी के साथ या सेकुलर कैंप के साथ चुनाव मिलकर ही लड़ना होगा। ये एक बड़ी सच्चाई है। जनता दल यूनाइटेड में जो दो खेमे हैं, एक खेमा चाहता है कि nitish kumar यानी जनता दल यूनाइटेड जो उनकी पार्टी है वो पार्टी भारतीय जनता पार्टी के साथ गठबंधन में रहे। दूसरा कैंप चाहता है कि ये nitish kumar सेकुलर खेमे के साथ राजनीति करें। भारतीय जनता पार्टी के साथ राजनीति करने में nitish kumar की दिक्कतें यह है कि ये भाजपा अटल आडवाणी वाली नहीं है, ये सहयोगी दलों को खा जाने वाली भाजपा है। महाराष्ट्र से लेकर कई राज्यों के उदाहरण आपके सामने हैं। राष्ट्रीय जनता दल के साथ जाने में दिक्कत यह है कि राष्ट्रीय जनता दल के मुखिया लालू प्रसाद यादव किसी भी सूरत में जल्द से जल्द tejashwiyadav को मुख्यमंत्री बना देना चाहते हैं, उन्हें सब्र नहीं है। ये सारी परिस्थितियां हैं और इस परिस्थिति में जनता दल यूनाइटेड को बीच का रास्ता निकालकर 2015 से 24 आ गया। इन 9 सालों में आपने देखा होगा कि कभी इस खेमे के साथ तो कभी उस खेमे के साथ राजनीति करनी पड़ती है। विपक्ष परिवर्तन का दौर चलता है, कभी पलटासन भाजपा करती है तो कभी पलटासन राजद करती है। nitish kumar यथावत कुर्सी पर रहते हैं। अब सवाल उठता है कि Manish Verma किस धारा के हैं। संजय झा वाली धारा आप जानते हैं कि भारतीय जनता पार्टी के साथ संबंधों की हिमायती है, जिसमें राज्यसभा के उपसभापति हरिवंश का नाम भी लिया जाता है, संजय झा का और अशोक चौधरी का भी नाम लिया जाता है। और एक दूसरी धारा जिसमें लोग lalansingh का नाम लेते हैं, जिसमें कुछ और नेता विजेंद्र यादव और कुछ और नेताओं का नाम लेते हैं कि वो चाहते हैं कि सेकुलर कैंप के साथ जेडीयू राजनीति करे। Manish Verma के बारे में जो अब तक मैंने जानकारी हासिल की है वो यही है कि वो सेकुलर कैंप के साथ राजनीति करने के हिमायती माने जाते हैं, वो भारतीय जनता पार्टी के साथ सियासत करने के हिमायती नहीं माने जाते। लेकिन जब संजय झा को राष्ट्रीय कार्यकारी अध्यक्ष बनाया गया, ठीक क्या उसके एंटीडोट के तौर पर Manish Verma को लाया जा रहा है? अब ये बात nitish kumar ही जानते होंगे कि कौन सा, किस तीर से कौन सा राजनीतिक शिकार वो करना चाहते हैं। Manish Verma की स्वाभाविक है कि bihar के प्रशासन में दखल पहले से है, वो बढ़ेगा भी।
और bihar में एक पॉलिटिकल ट्रेनिंग पाँच छह सालों में उन्हें कम से कम jdu के, जनता दल यूनाइटेड के इकोसिस्टम की हो चुकी होगी। यानी स्थानीय भाषा में कहें तो लोग कहते हैं ठोक ठेठा के कोई काम करना, यानी ठोक बजा के, ठोक बजा के राजनीति की समझ पहले से विकसित कर वो पार्टी में लाए जा रहे हैं। लेकिन आज की तारीख में Manish Verma के बारे में जो कहा जा रहा है कि वो सेकुलर कैंप के साथ राजनीति के पक्षधर है, पक्के तौर पर तब तक कुछ नहीं कहा जा सकता कि ना तो संजय झा nitish kumar की राजनीति को डिक्टेट कर सकते हैं, ना ही Manish Verma डिक्टेट कर सकते हैं। लेकिन आने वाले वक्त में संजय झा की तुलना में Manish Verma की भूमिका जनता दल यूनाइटेड की डिसीजन मेकिंग में, निर्णय लेने की प्रक्रिया में बहुत बड़ी होने वाली है। इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता कि jdu की दशा और दिशा क्या होगी, ये तय करने में nitish kumar के सबसे प्रमुख सलाहकार की भूमिका Manish Verma के हाथ जा सकती है। आरसीपी सिंह भी ब्यूरोक्रेट थे, लेकिन वो भाजपा के साथ संबंध बनाए रखने के हिमायती थे। Manish Verma के बारे में ये बात बिल्कुल उलट रूप से कही जा रही है। सेकुलर खेमे के वो हिमायती हैं, लेकिन राष्ट्रीय जनता दल के साथ जाने के हिमायती हैं या नहीं है, ये बात पक्के तौर पर नहीं कही जा सकती कि आखिर वो चाहते क्या हैं। सब कुछ bihar विधानसभा चुनाव जब भी हो, इस वर्ष हो या अगले वर्ष हो, जब भी हो चुनाव, जनता दल यूनाइटेड की सीटों की संख्या 80 से 90 पंचानवे के बीच कहां पर रुकती है, यही nitish kumar की राजनीतिक सफलता को तय करेगी। क्योंकि उनकी सीटों की संख्या यदि 80 पार जाती है तो यह तय है कि राष्ट्रीय जनता दल के सीटों की संख्या 60 से नीचे आएगी। और ये एक आदर्श परिस्थिति होगी कि सेकुलर कैंप में अस्थायित्व के साथ जनता दल यूनाइटेड राजनीति कर सके। Manish Verma की भूमिका उसके बाद और बड़ी हो सकती है। अब किस रूप में होगी ये समय बताएगा, लेकिन जनता दल यूनाइटेड के अंदर Manish Verma की एंट्री एक छोटी घटना नहीं, बल्कि bihar की राजनीति में एक आमूल चूल परिवर्तन की दिशा में पहले कदम के तौर पर देखा जा सकता है। nitish kumar कई सारे सियासी कार्ड अभी अपने सीने में दबाकर बैठे हैं और उनमें से एक Manish Verma है। अब आने वाले वक्त में देखिए कि ये किस रूप में बाकी सारे कार्ड सामने आते हैं। आज के लिए इतना ही, नमस्कार।